नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Duniyabhar ki Rajneeti. आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। कल नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने कैबिनेट में एक प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है और वो प्रस्ताव है One Nation One Election का, जिसका मतलब है एनडीए के तौर पर BJP के सभी सहयोगी राजनीतिक दलों ने भी इस प्रस्ताव का समर्थन किया है। वैसे ये प्रस्ताव कोई नया नहीं है, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी ने अपने कई पुराने भाषणों में इस चीज़ का जिक्र किया था, लेकिन 2014 और 2019 में पूर्ण बहुमत की सरकार आने के बावजूद उन्होंने इस पर कोई कदम नहीं उठाया था। लेकिन 2024 में सरकार आने के बाद इस फैसले में उन्होंने दिलचस्पी ली है। इस प्रस्ताव के लिए सरकार ने कोई भी ड्राफ्ट जारी नहीं किया है, तो इसीलिए आज के दिन इस चीज़ के बारे में डिस्कशन करना कि कैसे One Nation One Election को लागू किया जाएगा या फिर One Nation One Election के कौन से राजनीतिक फायदे होंगे या नहीं, मुझे लगता है कि आज के दिन हमें उस चीज़ की चर्चा नहीं करनी चाहिए। आज मैं एक अलग महत्वपूर्ण विषय के बारे में बात करना चाहूँगा जो One Nation One Election के काफ़ी नज़दीक है, और वो है कि कैसे One Nation One Election भारतीय राजनीति में तीन बड़े महत्वपूर्ण बदलाव बहुत ही जल्दी लाने वाला है। और हाँ, ये ऐसे तीन महत्वपूर्ण बदलाव होंगे जो हमारी भारत की राजनीति में दीर्घकालिक बदलाव के तौर पर देखे जा सकते हैं। हाँ, अब ये तीन बदलाव अच्छे साबित होंगे या बुरे, ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन इन तीन बदलावों की बात तो हमें आज के दिन करनी ही चाहिए, जिसमें सबसे पहला बदलाव आ जाएगा क्षेत्रीय राजनीतिक पार्टियों की पॉलिटिक्स के ऊपर। आज के दिन हम ये देखते हैं कि कोई भी पार्टी हो, चाहे फिर वो राष्ट्रीय स्तर की पार्टी हो या फिर क्षेत्रीय स्तर की, उसके चुनाव लड़ने की रणनीति या मुद्दे केंद्रीय स्तर पर मतलब नेशनल लेवल की पॉलिटिक्स में अलग होते हैं और राज्य स्तर पर मतलब उनकी स्टेट लेवल की पॉलिटिक्स में अलग होते हैं। लेकिन अगर One Nation One Election का कॉन्सेप्ट आया तो सभी क्षेत्रीय पॉलिटिकल पार्टीज के लिए ये थोड़ा नुकसान देने वाला हो सकता है, क्योंकि उनके सामने सबसे बड़ी दिक्कत तो ये होगी कि कैसे वो एक असली एजेंडा सेट करे या फिर वो एक ऐसी चुनौती को पेश करे जो नेशनल लेवल के पॉलिटिक्स के लिए भी रिलेवेंस में हो और स्टेट लेवल की पॉलिटिक्स के लिए भी रिलेवेंस में हो। अब इसके लिए सबसे अच्छा उदाहरण आप मान सकते हैं जैसे कि समाजवादी पार्टी का। अब मान लीजिए कि अखिलेश यादव जी की पार्टी उत्तर प्रदेश में स्टेट लेवल के चुनाव के लिए कोई एजेंडा सेट करना चाहती है, लेकिन अगर वही एजेंडा नेशनल लेवल के पॉलिटिक्स के लिए अप्रासंगिक है या फिर इररिलेवेंस में है, तो ऐसी स्थिति में स्टेट लेवल की पॉलिटिक्स करने वाली समाजवादी पार्टी को एजेंडा सेट करना काफी दिक्कत भरा काम हो सकता है। हालांकि यही समस्या नेशनल लेवल की पॉलिटिकल पार्टीज के लिए भी हो सकती है, लेकिन वैसे भी आज के सिचुएशन में अगर हम दो बड़ी नेशनल लेवल पॉलिटिकल पार्टी को देखें, जिसमें भारतीय जनता पार्टी आती है और Congress आती है, तो दोनों ही राजनीतिक पार्टियों का एजेंडा, स्टेट लेवल का एजेंडा और नेशनल लेवल का एजेंडा, मतलब उनका क्षेत्रीय एजेंडा और राष्ट्रीय स्तर का एजेंडा करीब करीब मेल खाता है, मतलब वो सिमिलर होता ही है। अगर आप अभी तक हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें, बेल आइकन की घंटी ज़रूर दबाएं। अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दूसरा सबसे बड़ा बदलाव आएगा वो है गठबंधन करने में। अभी तक काफ़ी राज्यों के चुनाव में पहले से ही ये गठबंधन हो चुके रहते थे, मतलब प्री पोल अलायंस। इसीलिए काफ़ी राजनीतिक दलों का राष्ट्रीय स्तर की राजनीति में गठबंधन बनाने का काम आसान होता था, क्योंकि उनके पास गठबंधन सहयोगी को बस लोकसभा में सीट देनी होती थी। लेकिन अगर One Nation One Election आया तो जहां पर लोकसभा और राज्य के विधानसभा चुनाव एक साथ होने वाले हैं, उस वक्त जब आप गठबंधन करने के लिए जाएंगे तो आपको गठबंधन के लिए बस राष्ट्रीय स्तर के बारे में नहीं सोचना है, तो आपको आपकी राज्य स्तर की यूनिट के बारे में भी सोचना पड़ेगा, जिसका मतलब है कि आपको गठबंधन टू फ्रंट में करना पड़ेगा, जिसमें से पहला फ्रंट होगा नेशनल लेवल का और दूसरा फ्रंट होगा स्टेट लेवल का। इसका सबसे अच्छा उदाहरण हम ले सकते हैं आम आदमी पार्टी और Congress. मान के चलिए कि जैसे दिल्ली में हाल ही में जो लोकसभा चुनाव हुए थे उसके लिए Congress और आम आदमी पार्टी ने गठबंधन बनाया था, लेकिन ऐसा हो सकता है कि आने वाली दिल्ली विधानसभा चुनाव के लिए वो गठबंधन ना भी हो। अब अगर One Nation One Election के तहत इस तरीके से अगर इलेक्शन होते हैं तो फिर आम आदमी पार्टी और Congress इन दोनों के लिए ही ये मजबूरी बन जाएगी कि उन्हें गठबंधन ना कि राष्ट्रीय मतलब लोकसभा चुनावों के लिए करने हैं, बल्कि उन्हें स्टेट लेवल पॉलिटिक्स मतलब विधानसभा चुनाव के लिए भी करने पड़ेंगे। और अगर वो नहीं करते हैं तो फिर ये उनके वोटर के लिए काफ़ी दिक्कत वाला काम हो जाएगा, क्योंकि वो कभी समझ ही नहीं पाएंगे कि किन विधानसभा चुनावों के लिए या फिर लोकसभा चुनाव के लिए उनके पार्टी ने किस दूसरी पार्टी के साथ गठबंधन किया भी है या नहीं। तो इससे उनके जो कोर वोटर है उनके बीच में एक गलत संदेश जाने की आशंका है। इसको मैंने जस्ट एग्जाम्पल के तौर पर लिया है, लेकिन आप शायद से मुद्दा समझ गए होंगे मेरा कि जब One Nation One Election आएगा तो गठबंधन को बनाना या फिर प्री पोल अलायंस, जैसे अभी हाल ही में इंडिया गठबंधन बना था, तो उस तरीके का गठबंधन बनाना अपने आप में एक बड़ी मुश्किल वाली बात होने वाली है। तीसरा बदलाव है करिश्माई नेता की जरूरत सभी पार्टी को होने वाली है।
भारत की राजनीति में काफ़ी कम ही ऐसे करिश्माई नेता हुए हैं जिनके नाम पर पूरे देश में वोट डाले हो। ए One Nation One Election में सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि राष्ट्रीय स्तर की जो राजनीतिक पार्टियां हैं, मतलब भारतीय जनता पार्टी और Congress, उनके लिए ये सबसे बड़ी परेशानी होगी कि जब भी वो इस तरीके से इलेक्शन को कंडक्ट कराएगी तो उनके पास कोई ना कोई राष्ट्रीय स्तर पर एक ऐसा नेता होना ही चाहिए जो उतना ही करिश्माई हो कि वो नेशनल लेवल पर भी, राष्ट्रीय स्तर पर भी प्रतिनिधित्व कर पाए और उसके नाम पर वोट पा सके, और साथ ही साथ वो हर एक राज्य में भी उतना ही पॉपुलर हो ताकि राज्य स्तर के वोट भी उसके नाम पर डाले जाए। अगर ऐसा नहीं हुआ तो देश में ज़्यादा से ज़्यादा राज्य किसी ना किसी क्षेत्रीय पार्टी के अंडर चले जाएंगे, क्षेत्रीय राजनीतिक दलों का प्रभाव बढ़ना चालू हो जाएगा और इसका एक दुष्परिणाम भी ये हो सकता है कि चुनाव के बाद सरकार बनाने के लिए हर एक पार्टी हॉर्स ट्रेडिंग करने लग जाएगी, मतलब हो सकती है, और फिर चुनाव से पहले गठबंधन का कोई भी खास महत्व नहीं बच पाएगा, क्योंकि हर एक पार्टी और हर एक पॉलिटिकल लीडर को ये पता चल जाएगा कि वो पहले कितना ही प्री पोल अलायंस कर ले, लेकिन आखिर में अगर किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं आया तो फिर उन्हें समर्थन देने के लिए पैसों की खरीद फरोख्त तो हो ही सकती है। इसीलिए खास करके राष्ट्रीय स्तर की राजनीतिक पार्टियों के लिए एक करिश्माई नेता बनाना ये काफ़ी बड़ी चुनौती होने वाली है। तो दोस्तों, आप समझ ही गए होंगे कि One Nation One Election कैसा भी हो, लेकिन ये भारतीय राजनीति की तस्वीर ज़रूर बदलने वाला है। अगर आपकी राय अलग है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। आज के लिए इतना ही दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।